अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो जनाब शुरू करते हैं आज का व्लॉग। तो आज का व्लॉग ना मैं दोपहर के टाइम से स्टार्ट कर रही हूँ। अभी मैं यहाँ पे ना शरबत बना रही थी, वो गन्ने का जूस बना रही थी, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा हो गई हुई है। क्योंकि आज ना काफ़ी दिनों के बाद मेरे हस्बैंड बेचारे ना दोपहर के टाइम मुझे ग्रॉसरी ला के दी उन्होंने। मैंने उनको कहा था गाड़ी ले जाएं, तो वो कह रहे थे निकालने में इतना टाइम लग जाता है, चलो मैं बाइक पे ले आता हूँ। तो वो बाइक पे गए और जब वो घर आए ना, उनकी इतनी हालत ख़राब हुई हुई थी ना, बाहर आपको पता है कितना Heat Stroke है और बुरी हालत हो जाती है। सिटी में जाना था ना क्योंकि फ्रूट्स और सब्ज़ी वगैरह लानी थी, तो मैंने हालांकि कहा भी था कि शाम को ले आना, तो कह रहे थे कि शाम को ना सब्ज़ी और फ्रूट जो है ना वो फ़्रेश नहीं रहता, सुबह सुबह दोपहर के टाइम या दस ग्यारह बजे या बारह बजे तक ना फ्रूट भी अच्छा मिल जाता है और सब्ज़ी भी फ़्रेश मिल जाती है। बाद में फिर वो सारी सेल वगैरह हो जाती है ना, तो फिर फ़्रेश वाली चीज़ें नहीं मिलती, तो इस वजह से, वरना मैं उनको कभी भी नहीं कहती कि आप मुझे ना <laughs> दोपहर के टाइम ला के दें, या सुबह मैं अक्सर कोशिश करती हूँ उनको, लेकिन सुबह उनसे जाया नहीं जाता क्योंकि वो नाइट काम करते हैं ना, तो सुबह उनसे उठा नहीं जाता, तो दस ग्यारह बजे तक से बा, के बाद, तो इसलिए फिर रात को ये होता है कि रात को फिर फ्रेश सब्ज़ी नहीं मिलती, या फिर ग्रॉसरी अगर मंगवानी हो तो वो फिर मैं रात को मंगवा लेती होती हूँ। तो खैर अभी मैं गन्ने का जूस बना रही थी घर पे। आपको पता है गुड़ के साथ भी हम गन्ने का जूस बना लेते हैं और इसकी रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हुई है। तो मैंने जल्दी जल्दी बना के ना फिर उनको दिया था। उन उन जब वो गए हुए थे ना, मैंने पीछे से पहले ही बना के रख लिया था। मैंने पत, मुझे पता था कि वो इतनी गर्मी में आएंगे, तो मैंने कहा मैं पहले ही बना के रख लेती हूँ और उनको ना पिलाऊँगी। तो वाकई उनकी बहुत बुरी हालत हुई हुई थी, जब वो आए हैं तो आते ही गिर गए हैं, कहते बहुत बुरी हालत हो गई है मेरी, गर्मी ज़्यादा थी और चीज़ें भी ज़्यादा लानी थी। तो खैर उनको जूस वगैरह पिलाया। फिर मैंने यहाँ पे सारी चीज़ें जो है ना स्पीड मैंने इसलिए तेज़ की हुई है ताकि आप लोग बोर ना हो, जल्दी जल्दी सारी चीज़ें समेटी। <laughs> ये मौसमी कुछ फ्रूट्स मंगवाए थे और मैंगो की रेसिपी वगैरह बनानी थी, और बीहा को बड़े पसंद होते हैं तो बीहा की वजह से मंगवा लेती होती हूँ।
गर्मी इतनी ज़्यादा है ना, और पुदीना भी सड़ा हुआ ही आ रहा है। ये देखें इतना ज़्यादा पुदीना था और इतना सा पत्ते निकाले हैं मैंने, वो भी येलो हुए हुए हैं, थोड़े से ग्रीन है, इनको मज़ीद साफ़ करना पड़ेगा। धनिया मैंने <laughs> यहाँ भिगो के रखा था कि थोड़ा फ्रेश हो जाए, तो अभी चटनी बनाने लगी थी मैं, तो मैंने कहा इनको पहले फ्रेश कर लें फिर बनाती हूँ। अब देखते हैं, अब देखते हैं इसको होश आती है कि नहीं।
तो बेकिंग वाला ओवन तो मैंने बाहर फिर रखवा लिया था ना, क्योंकि ऊपर से मुझे ना बेकिंग में बड़ा मुश्किल पेश आती है, मुझसे नज़र नहीं आता चीज़ जब बेक हो रही हो। मैंने बाहर आयरन टेबल पे रख दिया है और ये जो खाना गर्म करने वाला ओवन था ना, फिर ये मैंने इधर रखवा लिया था। मैंने कहा, ये ना आप ही उठा के रख दे, मैंने अपने हस्बैंड से कहा, क्योंकि मुझसे ना ये गिर ना जाए कहीं कि इसकी प्लेट वगैरह ना टूट जाए। ये थोड़ा ना हैवी है और बेकिंग वाला ओवन थोड़ा लाइट वेट है, ये इसका वेट ज़्यादा है। ये होमेज कंपनी का है, होमेज। अच्छा मैंने फिर kitchen की थोड़ी सी सेटिंग चेंज की, क्योंकि यहाँ पे कोने में था ना ये वाला ओवन रखा हुआ था तो मैंने ओवन उठा दिया और यहाँ पे मैंने अपने सारे कटिंग बोर्ड वगैरह वो रख दिए और साथ में ये शेल्फ़ पूरी जो है ना वो खाली हो गई है, ये देखें। अब मुझे इतनी ज़्यादा स्पेस मिल गई है, जितनी मर्ज़ी वीडियोस बनाती रहूँ, <laughs> माशाल्लाह kitchen काफ़ी खुला खुला सा लग रहा था। आपको पता खुला खुला kitchen, रोशन रोशन kitchen बहुत अच्छा लगता है और अच्छी वाइब्स आती हैं <laughs> kitchen में जब आपका साफ़ सुथरा हो, खुला सा हो और जैसे मर्ज़ी आसानी से काम कर लें। तो अभी बनाने लगी थी चटनी, क्योंकि वो आइस क्यूब्स मैंने बना के रखे थे ना, एक वीक ही चलते हैं, एक वीक के बाद फिर मैं ना चटनी दोबारा से बना लेती हूँ। धनिया पुदीना वैसे तो फ्रेश मिल मिल नहीं रहा ना उसकी गर्मी की वजह से, तो बस थोड़ा बहुत जैसा भी था वो मैंने निकाल के तो बस डाल दिया। साथ में हरी मिर्चें डाल दी, नमक डाल दूँगी और इसको ब्लेंड कर लूँगी थोड़ा सा पानी डाल के। अच्छा मैंने kitchen appliances जो जो भी मैं यूज़ करती हूँ ना, मैंने इसकी एक डिटेल वीडियो बना के आपके साथ शेयर की है। मैंने यूट्यूब पे भी अपलोड की है, आप लोगों ने अगर नहीं देखी तो देख ले, इससे पिछली जो वीडियो है ना वो इसी की है, ताकि आप लोग अक्सर मुझसे जो पूछते थे ना, तो मैंने कहा एक ही वीडियो में सब कुछ दिखा देती हूँ ताकि आप लोग बार बार क्वेश्चन ना करें। तो आपने वो वीडियो लाजमी देख लेनी है अगर आपको कोई डाउट है। उस पर मैंने ब्लेंडर, जूसर और ये जूसर रह गया था, वो मेरा वेस्ट पॉइंट का जूसर रह गया, वो मेरा ना स्टोर में पड़ा हुआ क्योंकि जूस आजकल बन नहीं रहा किसी चीज़ का, वो नहीं मैंने बस रिव्यू दिया, बाकी सारी चीज़ों को मैंने दे दिया था। बस चटनी के तो आइस क्यूब बना के मैंने फ्रीज़र में रख दिए थे और अभी मैं सब्ज़ियाँ निकाल रही थी। और सब्ज़ियों में मैंने आज करेले मंगवाए थे, साथ में मैंने शिमला मिर्चें, गाजर, खीरे, ये सैलड का सामान ख़त्म हुआ हुआ था, दही ख़त्म हुआ हुआ था। दही, सैलड का सामान, अंडे, दूध, ये हर वक्त मौजूद होती हैं माशाल्लाह से ये चीज़ें हमारे kitchen में, क्योंकि मुझे अक्सर ज़रूरत पड़ती रहती है और घर में भी फिर ये चीज़ें ना यूज़ होती हैं। अभी हाँ और इसके बाबा तो रायते के बगैर ना सालन खाते ही नहीं है, खाना नहीं खाते, कहते हैं रायता लाजमी होना चाहिए, रायता और सैलड, तो इसलिए ये चीज़ें फिर लाजमी मंगवानी पड़ती हैं। फिर ऑयल की पेटी भी एक मैंने मंगवा ली थी, क्योंकि मैंने ईद के बाद मंगवाई थी ना, तो वो फिर माशाल्लाह मेहमानों का काफ़ी आना जाना लगा रहा, तो वो जो पेटी थी ना ऑयल की वो सिर्फ 10-12 दिन ही चली थी, तो इसलिए फिर मैंने दोबारा से आज जो है ना न्यू वाली मंगवाई। वैसे पूरा महीना मेरी चल जाती है एक ऑयल की पेटी ना, क्योंकि रेसिपीज़ भी बनती हैं, अगर मैं खाना भी बनता, खाने में तो इतना ऑयल नहीं वैसे मैं डालती, लेकिन रेसिपीज़ में काफ़ी यूज़ हो जाता है।
बस आज फिर मैंने बनाया था मटन वाइट पुलाव और इसकी रेसिपी तो आपने मेरी देख ली होगी, अगर नहीं देख ली तो जाके देख लें फ़ूड के चैनल पे। और साथ में मैंने एक डिज़र्ट की रेसिपी बनाई थी, ये भी बहुत आसान सा मज़ेदार सा डिज़र्ट है, अगर आपने नहीं देखा तो आप देख लें इसकी रेसिपी भी। अगर आपके पास टाइम ना हो, सिर्फ पाँच मिनट में अगर आपने कोई मीठा ट्राई करना हो ना, तो ये उसके लिए मैंने रेसिपी शेयर की थी। और ये कस्टर्ड के साथ मैंने इसको बनाया था, क्योंकि मैं, मैंने ना बाजी मेरी जो आई हुई हैं ना, नंद आई हुई हैं पिंडी से, उनके लिए ये मैं बना रही थी, क्योंकि उन्होंने, उनको ना मैंने कल खाने उस पर बुलाया है, लंच पे बुलाया है। पिज़्ज़ा मैंने कहा था बच्चों को खिलाऊंगी, क्योंकि बच्चे जब भी आते हैं ना तो मैं उनको पिज़्ज़ा पास्ता इस तरह की चीज़ें बना के लाजमी खिलाती होती हूँ। तो इस दफ़ा ना टाइम नहीं मिला, बस कुछ मसरूफ़ियत और तबीयत भी ठीक नहीं थी मेरे ना, गर्मी दाने बन गए थे, तो इस वजह से फिर मैं उनको बना के नहीं खिला सकी। तो मैंने कहा सुबह उनको ना इनवाइट कर लेती हूँ लंच पे, साथ में मैंने डिज़र्ट बना लिया था और फिर मैंने कुछ तैयारी आज ही करके रख ली थी ताकि मैंने कहा सुबह ईज़िली जो है ना वो सारे काम हो जाएँ। जैसे कि चिकन का एक फ़िले मैंने मंगवाया था, क्योंकि मैंने एक जंबो साइज़ का पिज़्ज़ा पिज़्ज़ा बनाना था और एक मैंने लार्ज पिज़्ज़ा बनाना था, दो पिज़्ज़े मैंने सोचा था मैं बनाऊँगी और उसकी तैयारी मैंने कहा आज ही करके रख लेती हूँ। डिज़र्ट मैंने रात ही बना लिया था, ये रात का टाइम है और डिज़र्ट मैंने बना के फ्रिज में रख दिया था, तो कल तक मैंने कहा बहुत अच्छी तरह से ठंडा हो जाए, ओवरनाइट पड़ा रहे, आपको पता चीज़ें कितनी अच्छे से चिल हो जाती हैं। और चिकन को भी मैंने कहा मैं आज ही मैरिनेट करके रख देती हूँ। चिकन मलाई बोटी मैंने बनाना था, मलाई बोटी पिज़्ज़ा, तो उसके लिए ये फुल फिले मैंने मंगवाया था ताकि दो पिज़्ज़े इजीली जो है ना जंबो साइज़ के बन जाएँ। तो आप लोग उतनी देर में जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यू आए हैं तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर ले ताकि मज़े मज़े की व्लॉग्स और रेसिपीज़ आपको मिलती रहें, और फॉलो भी कर लिया करें फेसबुक पे। अच्छा, तो यहाँ पे मैं चंक्स कट कर रही थी। अच्छा, कुछ कुछ ख़वातीन अक्सर मुझे कमेंट्स और मैसेजेस करती हैं कि आपके व्लॉग्स जो है ना अब बोरिंग हो गए हैं, मज़ा नहीं आता देखने का। तो आप लोग मुझे बताएं कि क्यों आप लोगों को बोरिंग लगने लग गए हैं, क्योंकि अब मैंने रेसिपीज़ बनानी छोड़ दी हैं इसलिए आपको बोरिंग लगने लग गए हैं या क्या वजह है? क्योंकि अब तो मैं घर की रूटीन आपके साथ शेयर करती हूँ, अब रेसिपीज़ मैं नहीं बनाती। आपको पता है जब मैं पहले व्लॉगिंग करती थी तो मैं रेसिपीज़ शेयर करती थी आपके साथ, फिर मैंने अपना रेसिपीज़ का चैनल शुरू कर लिया, तो फिर मैंने कहा अब इस पर भी रेसिपीज़ उस पर भी रेसिपीज़, तो फिर क्या फ़ायदा व्लॉगिंग का, इसलिए मैंने व्लॉगिंग छोड़ दी, सॉरी व्लॉगिंग में रेसिपीज़ छोड़ दी और व्लॉगिंग शुरू कर दी। तो शायद इस वजह से आपको बोरिंग लगने लग गए हैं। अगर आप कहेंगे तो रेसिपीज़ भी शेयर कर दिया करूँगी, कोई मसला नहीं है। बस मैंने चिकन के चंक्स कट किए, इसको सोया सॉस, सिरका, लहसुन अदरक का पेस्ट लगा दिया और साथ में मैं इसमें वो लगा दूँगी काली मिर्च का पाउडर, नमक, कुटी हुई लाल मिर्चें और थोड़ा सा दही और मलाई, यानी कि क्रीम, क्योंकि मलाई बोटी हमने बनाना है तो क्रीम थोड़ी सी डाल के भी मैं इसमें ना लगा देती हूँ तो यहाँ, और थोड़ा सा दही भी डालती हूँ। इसको अच्छी तरह मिक्स करके फ्रिज में रख देंगे। क्योंकि आपको पता है मैं व्लॉगिंग चैनल पे जो मेरे घर में खाना बन रहा होता है, मेरे घर के खाने की जो रूटीन होती है ना वही शेयर होती है। मतलब मैं ख़ास तौर पे कोई ऐसी रेसिपी आप लोगों के लिए लेकर ही नहीं आती व्लॉगिंग चैनल पे जो मैं आपके साथ शेयर करूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि उसके लिए मैंने अलहदा से चैनल फूड का कंटिन्यू कर लिया ना, फूड का चैनल, उसमें मैं आप लोगों के लिए ही स्पेशल रेसिपी बनाती हूँ, यानी कि वो रेसिपीज़ का चैनल है मेरा, तो उसमें सिर्फ रेसिपीज़ आती हैं।
तो इसलिए व्लॉगिंग चैनल पे मैंने रेसिपीज़ बनानी ख़त्म कर दी हैं, सिर्फ घरेलू जो बन रही होती हैं मेरे आम रूटीन में घर के खाने होते हैं वो शेयर करती हूँ। बस चीज़ को भी मैंने क्रश कर लिया था और साथ में बीहा कह रही थी मम्मा मुझे मैंगो काट दें, <laughs> तो बीहा को फिर मैंगो काट के दिया। ये नेक्स्ट डे का व्लॉग है, नेक्स्ट डे ना मॉर्निंग के बाद का व्लॉग है। और ये क्लिप स्किप हो गया था, ये इसमें मैंने फिर दही थोड़ा सा डाला था, ये जो मलाई बोटी वाला बनाया था ना मैंने, चिकन रेडी किया था। आपको पता है अगर आप पूरी रात के लिए मैरिनेशन करके रख देते हैं ना पिज़्ज़ा की या फिर किसी भी चीज़ की आपने बनानी हो, तो वो इतना जूसी और मज़े का चिकन बनता है और फिर पिज़्ज़ा भी बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाता है, क्योंकि ये चिकन जो हमने तैयार किया ना ये पिज़्ज़ा के ऊपर ही तो हमने लगाना है, तो फिर पिज़्ज़ा बहुत जूसी बनेगा। तो बस इसको ओवरनाइट के लिए मैंने छोड़ दिया था और अब मैं बनाने लगी हूँ पिज़्ज़ा डो, यानी कि क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है ना तो फिर डो एक घंटे में ही राइज़ हो जाती है। अभी दो बजे, एक बज रहा था तकरीबन दोपहर का, ये फ्राइडे का व्लॉग है। और उसके बाद मैंने एक बजे ही मैंने डो बना दी थी, क्योंकि तीन बजे मैंने बाजी को टाइम दिया था कि दो तीन बजे आप लोग आ जाना। तो अभी मैं यहाँ पे मैदा छान रही थी, यहाँ पे ना मैंने छः कप मैदा यूज़ किया, यानी कि वन के जी मैदा आप समझ लें कि मैंने यूज़ किया, वन के जी से थोड़ा सा ही कम होगा। तो यहाँ पे मैंने छः कप जो है ना वो मैदा ले लिया था, इसको सबसे पहले छान लेंगे। कल मैंने अपनी हेल्पर से कहा कि मैदा छान के ना डब्बे में डाल दो, तो मुझे कहती है मैंने छान के डाल दिया, मैंने देखा ही नहीं उसको छानते हुए। तो अभी मैं जब छान रही थी ना तो इसमें कीड़े वगैरह निकल रहे थे, मैंने कहा ये छाना है इसने, <laughs> इतने झूठ बोलती है ना ये हेल्पर्स कसम से, और मैं कोई बात कर दूँ तो फिर आप लोगों को इतना गुस्सा आता है। तो बस खैर मैंने छः कप मैदा ले लिया। छः कप की मैं आप लोगों को ना रेसिपी आज बता देती हूँ। आप एक किलो मैदे में ना एक खमीर का ये चौदह ग्राम का पैकेट डाल देंगे ना तो डो आपकी राइज़ हो जाएगी, क्योंकि गर्मी है ना, गर्मी में ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें मैं डाल दूँगी चीनी, चीनी के तीन चम्मच डाले थे क्योंकि छः कप मैदा ना हाफ़ हमने लेना होती है हिसाब के किताब से, हिसाब किताब से। और दो टेबल स्पून मैं इसमें नमक के शामिल कर दूँगी। और इसके अलावा इसके बाद हम ऑयल डालेंगे। ऑयल के क्योंकि छः कप मैदा है ना तो ऑयल एक कप मैदे में हम दो टेबल स्पून डालते हैं, तो मैं बारह टेबल स्पून जो है ना ऑयल के डालूँगी। और आज मैं ना बड़े वाला अपना जो बाउल है ना सबसे बड़ा, उसमें डो बना रही थी, क्योंकि फिर इस तरह ना आटा नीचे नहीं गिरता और डो जो है ना आप इजीली गूंद सकते हैं। तो डो को अच्छी तरह से गूंद लेंगे यहाँ पे और हल्का सा नीम गर्म पानी लेना आपने, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है, आपको इसको हीट अप करने की ज़रूरत नहीं है। पहले सर्दियों में ये होता था कि हम ओवन में रखते थे, कबर्ड्स में रखते थे, तो फिर जाकर डो जो है ना वो राइज़ होती थी, लेकिन गर्मियों में ऐसा कोई सीन ही नहीं है। आपको याद होगा जब अस्मा वगैरह आए हुए थे, हमने डो ओवन में रखी तो वो इतनी राइज़ हुई, राइज़ हो हो के नीचे ही गिर गई, क्योंकि उसको हीट की ज़रूरत ही नहीं थी, ऐसे Kitchen में रख देते तो ठीक ठीक था। तो खैर यहाँ पे डो बन चुकी थी, मैंने ऑयल लगा के ना इसको अच्छी तरह से लगा के तो ऊपर कपड़ा डाल दिया था।
और उसके बाद ये जो चिकन मैंने मैरिनेट करके रखा था ना फ्राई पैन में, ये मैंने जो है ना पकने के लिए रख दिया था। अभी मैं इसको पका लूँगी। थोड़ा सा मैंने पानी का छींटा लगाया था क्योंकि सारे स्पाइसेस तो मैंने इसके अंदर डाले हुए थे, तो बस इसको ना थोड़ा सा भून लेंगे, पका लेंगे, इसका कच्चापन दूर कर लेंगे। और ये इतना सॉफ्ट और जूसी और मज़ेदार बना था ना, सबको बहुत ज़्यादा पिज़्ज़ा पसंद आया। पिज़्ज़ा की वीडियो फुल आपने वॉच करनी है और आज का व्लॉग भी आपने फुल वॉच करना है। अगर आप कहेंगे ना रेसिपीज़ का तो मैं इंशाल्लाह व्लॉगिंग चैनल पे भी शेयर कर दिया करूँगी डिफरेंट डिफरेंट रेसिपीज़। आप बस मुझे कमेंट में बताएं कि क्या चेंज देखना चाहते हैं। तो ये देखिए माशाल्लाह से हमारी डो कितनी अच्छी से राइस जो है ना वो हो चुकी है। जब डो राइस हो जाए ना तो इसको बस एक दफ़ा आपने थोड़ा सा गूंदना होता है। इसको थोड़ा सा गूंदेंगे तो इसके अंदर जो थोड़ी बहुत एयर होती है ना वो जो है ना वो ख़त्म हो जाती है। उसके बाद हमने जो है ना वो पिज़्ज़ा बनाना है। क्योंकि मैंने एक जंबो साइज़ का बनाना था और एक मैंने छोटे साइज़ का लार्ज साइज़ का बनाना था, तो यहाँ पे डो निकाल के ना फिर उसी हिसाब से हम इसका पेड़ा जो है ना वो बना लेंगे। सबसे पहले इसको थोड़ा सा मसलेंगे, फिर मैंने एक जो है ना वो बड़ा पेड़ा बनाया था, यानी कि दो हिस्से करने हैं और एक का एक हिस्सा करना है, मतलब टोटल तीन हिस्से। जैसे फॉर एग्जांपल अगर डो के है ना तो दो हिस्से मैं अलहदा कर लूँगी और एक हिस्सा जो है ना वो अलहदा कर लूँगी इस तरह से। ये देखिए ये मैंने थोड़ा सा अलहदा कर लिया और ये इधर वाली जो डो है ना ये दो हिस्से हैं, इसको मैंने ऐसे ना चकोर सा कर दिया क्योंकि हमें गुलाई में पेड़ा नहीं चाहिए, क्योंकि जो ट्रे है ना बेकिंग वाले ओवन की वो चकोर है, तो हमने चकोर ही पिज़्ज़ा बनाना है और एक हमने लार्ज बनाना है। तो यहाँ पे बच्चियाँ भी आ गई थी, वो कह वो देख रही थी कि मैं कैसे पिज़्ज़ा बना रही हूँ। मैंने कहा ठीक है सीख लो आप लोग भी। तो उसको मैंने रख दिया दूसरी ट्रे में और इसको मैंने रख दिया इस वाली ट्रे में। तो यहाँ पे इसको हमने ना सबसे पहले वो करना है। पहले मैंने कहा था मैं ट्रे के अंदर रख के ना इसको फैला लेती हूँ, फिर मैंने कहा ये तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो मैंने कहा सबसे पहले ऐसा करती हूँ कि बेलन से ही इसको थोड़ा बड़ा करूँगी और फिर उसके बाद जो है ना वो ट्रे में रखूँगी। और ओवन को भी ना मैंने प्री हीट होने के लिए रखा हुआ है, बाहर रखा हुआ है ना आपको पता है मैंने ओवन, तो उसको मैंने ना पंद्रह मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए रख दिया, क्योंकि पंद्रह मिनट में मैंने दोनों पिज़्ज़ा जो है ना वो तैयार कर लेना है। इनकी टॉपिंग शॉपिंग हर चीज़ मैंने तैयार करके रखी हुई थी, क्योंकि कुछ भी तैयार करना बाकी नहीं था। बस मैं दोनों को एक साथ ही बना रही थी। उसके अंदर मैंने डो को रख दिया ताकि वो थोड़ी सी राइज़ हो जाए, क्योंकि थोड़ी देर पड़ी रहेगी ना तो वो ईज़िली उसको हम फैला सकेंगे। फिर इसी तरह मैंने दूसरे को भी बेल लिया था और इसको भी मैंने कहा डाल के जो है ना पिज़्ज़ा ट्रे में डाल के रख देती हूँ ताकि ये भी थोड़ी सी राइज़ हो जाए, फिर पिज़्ज़ा बनाना जो है ना वो बहुत आसान हो जाएगा। ये वाली मेरी पिज़्ज़ा ट्रे है, ये लार्ज साइज़ का पिज़्ज़ा इसमें बन सकता है। एक तो होता है ना एक्स्ट्रा लार्ज साइज़, वो एक्स्ट्रा लार्ज साइज़ वाली भी ट्रे है मेरे पास, लेकिन मैंने कहा वो ज़्यादा पिज़्ज़ा हो जाएगा, इतना ज़्यादा क्या करना है, बस इतना काफ़ी होगा। तो बस इसमें भी डाल के मैं इसको फैला रही हूँ। तो ये वाला है हमारा जंबो साइज़ का पिज़्ज़ा, इसमें भी मैं ट्रे को ट्रे में डाल के ना तो इसको बस मैं हाथों से ही फैला दिया था। पहले तो मैंने बेलन से थोड़ा सा बेला था, फिर मैंने हाथों से ही कर लिया। ये देखिए कितना अच्छा जो है ना वो सेट वेट हो गया। जब आपके घर गेस्ट ज़्यादा आ रहे हों और ज़्यादा साइज़ में, ज़्यादा मिकदार में आपने पिज़्ज़ा बनाना हो ना तो ये बेस्ट तरीका होता है। ज़रूरी नहीं है आपने गोल ही पिज़्ज़ा बनाना है। पिज़्ज़ा जिस मर्ज़ी फॉर्म में बना सकते हैं, खाना ही है ना हमने। <laughs> तो मुझे प्रिक करने का याद नहीं रहा, मैंने बाद में इसको प्रिक किया। यहाँ मैंने स्पीड तेज़ कर दी है, मैंने कहा आप लोगों ने कहना बोरिंग हो गया एक ही चीज़ बार बार, तो इसलिए मैं स्पीड तेज़ करके आपको दिखा रही हूँ। फिर मैंने इसमें चीज़ डाल दी, मोज़रेला और चेडर मैंने दोनों यूज़ की हैं, एडम्स की मैंने चेडर ली है। बस पहले मैंने पिज़्ज़ा सॉस डाला, फिर उसके बाद मैंने चीज़ डाली, फिर मैंने चिकन इसके ऊपर डाला। तो ये देखें चिकन जो है ना काफ़ी ज़्यादा इसमें लग गया था। तो बाजी की बेटी कह रही थी मामी मैं भी करवाऊँ आपकी हेल्प, मैंने कहा करवा दो बेटा। <laughs> तो वो यहाँ पे शिमला मेरे साथ लगवा रही थी, बच्चों को शौक होता है ना लगाने का। बीहा भी कह रही थी मामा मैं भी करवाऊँ, मैंने कहा नहीं आप लोग जाके खेलो, मुझे खुद करने दो, इस तरह लेट हो जाएगा। तो बस उसके बाद फिर हमने शिमला मिर्च डाल दी, फिर मैंने चीज़ मज़ीद डाल दी इसके ऊपर, और फिर उसके बाद मैंने थोड़े थोड़े ऑलिव्स डाल दिए। तो बाजी की बेटी कह रही थी मामी ये ना ऑलिव्स ना डालें मेरे ऊपर, मैंने कहा कोई बात नहीं बेटा आप निकाल देना, अब मैंने डाल दिए हैं सबके ऊपर। उसके बाद ऑरिगेनो लीव्स इसके ऊपर डाल दिए हैं, और बस मैंने इसको ना साइड पे रख दिया। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च मैंने डाली, ज़्यादा नहीं क्योंकि बच्चे ना बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं खाते। उसके बाद ये जो लार्ज लार्ज साइज़ वाला पिज़्ज़ा था ना, ये मैंने इसके ऊपर इसको भी मैंने प्रिक किया। उसके बाद मैंने इसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस डाली। सेम वही प्रोसेस है, इसको भी <laughs> सेम उसी तरीके से हमने इसकी भी टॉपिंग करनी है। फिर मैंने चीज़ डाल दी। अच्छा, इसमें जो मेरी टोटल चीज़ यूज़ हुई थी ना, वो एक पैकेट जो मिलता है ना एडम का चेडर चीज़ वो, और एक घर में मोज़रेला चीज़, उतनी ही मोज़रेला पड़ी हुई थी। मतलब दो, आप समझ लें दो चीज़ के पैक मेरे यूज़ हुए थे। तो चलिए फिर ओवन में रखते हैं। यहाँ पे प्री हीट हो चुका था ओवन, तो मैंने दोनों एक साथ ही बेक करने थे। सबसे पहले ये जो ट्रे मैंने आ, की थी ना तैयार, जंबो साइज़ का पिज़्ज़ा, ये मैंने नीचे वाले रॉड में, इसको नीचे वाले में रख दिया था, और जो दूसरे वाली ट्रे थी इसको ऊपर वाले में रख दिया था। और ग्रिल मैंने ऑन की हुई थी, और दोनों मैंने अपर लोअर अपर और लोअर रॉड जो है ना दोनों ही ऑन किए हुए हैं, क्योंकि डबल पिज़्ज़ा यहाँ पे बेक हो रहा था ना। क्योंकि मैंने बच्चों को फुल पार्टी देने का प्लान बनाया हुआ था, इसलिए मैं साथ मैंने फ्राइज़ बनाने थे। फ्राइज़ भी मैंने पहले ही कट करके रखे हुए थे। मैंने मैदा डाला, फिर मैंने बेसन डाला, मसाला फ्राइज़ बना रही थी। उसके बाद मैंने ऑरिगेनो डाला और कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे साथ में इसके ऊपर, और नमक डालेंगे, थोड़ा भुना कुटा ज़ीरा धनिया भी डाल देंगे। तो ये मसाला फ्राइज़ इस तरीके से मैं बनाती हूँ। तो आप लोग भी ऐसे ही बनाते हैं या डिफरेंट तरीका आपका? बस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये बहुत क्रिस्पी और मज़ेदार से बनते हैं। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैंने ना कढ़ाई रखी हुई है गर्म होने के लिए ऑयल, फिर मैंने इसके अंदर डाल दिया। बस दो बैच में ही ये सारे मैं पूरे निकाल दूँगी क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्मी थी, kitchen में तो खड़ा नहीं हुआ जा रहा था।
नहीं इतना कुछ बनाया, पिज़्ज़ा, चिप्स,
आपको पता है kitchen में खड़ा होने से वैसे ही बंदे की बैंड बैंड बज जाती है। <laughs> तो बस मैंने यहाँ पे फ्राइज़ भी बना लिए थे। और इसके अलावा मैंने वाइट मटन पुलाव बनाया था, मैंने कहा साथ वो भी सर्व कर देंगे, रात ही मैंने बनाया था ना। और इसके अलावा बाजी के लिए मैंने कुछ चपली कबाब भी बनाया था, वो भी मैं फ्राई करूँगी, वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ।
डिजर्ट भी बनाया।
मीठा भी बनाया।
अच्छा पूरी दावत कर दी आपने तो।
नहीं थोड़ा सा किया साथ में कोल्ड ड्रिंक मंगवाई है। और ये वाइट ये मैंने रात बनाया था वाइट मटन पुलाव।
थोड़ा सा तो नहीं है ये। अच्छा।
तो बस एक बैच निकाल दिया, अभी मैंने दूसरा डाल दिया और मैंने ना थोड़े दिन पहले चपली कबाब भी बनाए थे ना तो मैंने कुछ मटेरियल ना रख लिया था। मैंने कहा था बाजी को टेस्ट करवाऊंगी, क्योंकि बाजी भी मेरी रेसिपीज़ देखती रहती है ना तो वो कह रही थी कि मैंने आपके हाथ के ना टेस्ट करने हैं, आप चपली कबाब कैसे बनाती हैं। तो फिर मैंने कहा चले बाजी आज आपको टेस्ट करवा देती हूँ। तो तीन कबाब का मटीरियल था मेरे पास, मैंने कहा बाजी नहीं खाने, उनके बच्चे ना ये बीफ चिकन वगैरह इतने शौक़ से नहीं खाते, मटन वगैरह ना गोश्त नहीं खाते इतने शौक़ से। तो मैंने फिर तीन कबाब बाजी के लिए ही यहाँ पर बनाए हैं। तो उनको मैंने जब टेस्ट करवाया ना, ये इतने मज़ेदार बने थे, उनको तो इतने ज़्यादा पसंद आए, कह रही थी कि बहुत जूसी बने हैं, तो मुझे भी बना के देना। मैंने कहा ठीक है आपको बना के दे दूँगी। कह रही थी साथ ले जाने के लिए ना आप मुझे बना के ना हाफ़ डन करके दे देना, फ्रीज़ करके मैं साथ ले जाऊँगी। मैंने कहा चलें ठीक है। और ये देखिए ये मैंने फ्राइज़ ढेर सारे फ्राइज़ यहाँ पे तैयार कर लिए थे बच्चों के लिए। और पिज़्ज़ा भी हमारा बस बेक होने वाला था। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, आपको मज़ा आ जाएगा देख के। पिज़्ज़ा इतना यम्मी, इतना टेस्टी बना था, बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए थे, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। ये देखिए बिल्कुल रियल वाली लुक आई है ना, जैसे बाज़ार से आप लेकर आते हैं, बल्कि बाज़ार से ज़्यादा घर में I think अच्छा पिज़्ज़ा बन जाता है अगर आप घर पे बनाते हैं ना। अगर आपको बेकिंग आती है तो मज़ेदार पिज़्ज़ा आप घर पे बना सकते हैं। बस इसकी कटिंग कर लेते हैं, क्योंकि ये इतना बड़ा पिज़्ज़ा था ना <laughs> कि एक ही काफ़ी था। मैंने ऐसी गलती की इतने ज़्यादा बना लिए, मुझे नहीं पता था कि बच्चों से खाया नहीं जाएगा। तो बच्चों ने तो एक भी एक ही बड़ी मुश्किल से ख़त्म किया, क्योंकि ये इतना ज़्यादा नहीं ना खाया जाता है, हैवी हो जाता है, चीज़ होती है ना इसके अंदर। बस मैंने पीसीस कर लिया और ये मैंने कहा आपको भी दिखा देती हूँ। और दूसरे वाला भी हमारा तैयार हो गया। दूसरे वाले को मैंने थोड़ा सा ना डिफरेंट फ्लेवर देने के लिए ना इसके ऊपर मैंने मायो और क्रीम मिक्स करके ना उसको पाइपिंग बैग में डाल के ना इसके ऊपर लगा दी थी इस तरह से। और ये भी हमारा पिज़्ज़ा जो है ना वो डन हो गया था। ये देखें, अभी मैं आपको इसकी भी फाइनल लुक दिखाती हूँ। ये देखें माशाल्लाह से दोनों पिज़्ज़े हमारे तैयार हो चुके हैं। बच्चों को बेहद पसंद आए थे, बाजी को भी बहुत ज़्यादा पसंद आया था, सब ने बहुत शौक़ से खाया, बहुत इंजॉय किया, बहुत मज़ा आया। आज की पार्टी हमारी बहुत अच्छी रही थी।
और अगर आप।
आपने भी मेरा आज का व्लॉग इंजॉय किया तो आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आज का व्लॉग आपको कैसा लगा है और आपको पिज़्ज़ा देख के मज़ा आया कि नहीं। आप लोग भी ज़रूर बनाया करें और कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर लिया करेंगे। देखिए बहुत अच्छी डो राइज़ हुई थी, पिज़्ज़ा बहुत सॉफ्ट और मज़े का जूसी सा बना था। मलाई वाला मैंने मैंने खाया था, बाजी ने खाया था, मेरे हस्बैंड ने भी मलाई वाला खाया था, बच्चों ने ये वाला खाया था। और फिर बस यहाँ पे मैंने खाना लगा दिया था, पिज़्ज़ा, डिज़र्ट, चावल, फ्राइज़, ये सारी चीज़ें। तो खूब इंजॉय किया सबने, बहुत शौक़ से खाया, सबको बहुत ज़्यादा मज़ा आया। अल्लाह हाफिज़।